Hi friends, good evening, welcome to our channel Neo Markets. आज एक्सपायरी का दिन था। कहाँ पर हमें अपने priceaction सेटअप से एंट्रीज मिली, कहाँ पर हमने एस एल रखा, हम बात करने वाले हैं ये सब इस वीडियो में। ये एक लर्निंग वीडियो है फ्रेंड्स, आपको आइडिया मिलेगा कि priceaction सिंपल सेटअप से आप कैसे ट्रेड्स ले सकते हैं विद मिनिमम एस एल। चलिए चार्ट पर चलते हैं और आपको आज के ट्रेड्स के लॉजिक एक्सप्लेन करते हैं। हमारे सामने बैंक nifty स्पॉट का चार्ट है फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में। आज जो बैंक nifty का जो रेंज था, अगर आप फ्रेंड्स नोट करें तो देखिए जो प्रीवियस डे लो था और previous day high, bank Nifty ने इसी के बीच में आज ट्रेड किया। और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है, अगर आप देखें bank Nifty continuously higher highs बनाता रहा। यहाँ हाई बना, फिर एक यहाँ हाई बना, फिर दूसरा हाई बना, काफ़ी देर कंसोलिडेट होने के बाद एक न्यू हाई बनाया और फिर उसने अपने डे हाई पे जाके क्लोजिंग दी जो कि प्रीवियस डे हाई था। तो ये आज बैंक nifty का एक पैटर्न बना था, अब हायर हाइज बना रहा था। तो सुबह एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, बैंक nifty ने बहुत अच्छा सपोर्ट लिया प्रीवियस डे लो पे। इसके बाद प्राइस वापस रीटेस्ट हुआ, वापस प्रीवियस डे लो को ब्रेक नहीं कर पाया बैंक nifty ने, जो कि उसने एक स्ट्रेंथ दिखाई। हम वेट कर रहे थे हमारे priceaction सेटअप से कोई भी ट्रेड बनता, तो यहाँ पर एक ट्रेड है जो अगर कोई एक्सपीरियंस ट्रेडर्स है तो सेकंड टाइम बाउंस में यहाँ पर इस कैंडल पे एक क्विक स्कैल्प बनता है जो कि आपको यहाँ का टारगेट देता। हमने ये ट्रेड नहीं लिया आज, हम वेट कर रहे थे बैंक nifty में because nifty लगातार अपर साइड का मूव दे रहा था और बैंक nifty और nifty टैंडम में नहीं चल रहे थे, तो हमने ये ट्रेड नहीं लिया, बट ये एक ट्रेड अपसाइड का यहाँ पर बनता है। इसके बाद हमने जो पहला ट्रेड लिया फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखें तो बैंक nifty ने अपने पाइवट और प्रीवियस डे क्लोज पे एक ग्रीन कैंडल बनाई। इसके बाद जो पैटर्न बना आप देखिए कि इनसाइड कैंडल बनी, ये हमारा फेवरेट सेटअप है because ये इनसाइड कैंडल के लिए हमारा जो एस एल रहता है वो बहुत छोटा रहता है और जिस डायरेक्शन में इनसाइड कैंडल के ब्रेक डाउन या ब्रेकआउट होता है हम उस साइड का ट्रेड ट्राई करते हैं। जैसे ही इनसाइड कैंडल का लो ब्रेक हुआ, हमने एक शॉर्ट ट्रेड में एंटर किया। एस एल हमारा जस्ट इनसाइड कैंडल के जस्ट ऊपर था, ये पाइवट के जस्ट ऊपर forty five two one two के लेवल पे, और जो हमारा टारगेट था वो आज का लो था। ये जो प्रीवियस डे लो यहाँ पर और आज का जो लो था वो लगभग सेम था, तो यहाँ पर ये कैंडल बनते ही हमने अपने शॉर्ट ट्रेड से एग्जिट कर दिया। तो ये हमारा डे का पहला ट्रेड था। इसके बाद बैंक nifty ने यहाँ पर अच्छा एक सपोर्ट लिया, वापस प्रीवियस डे लो पे सपोर्ट लेते हुए बैंक nifty ने काफ़ी स्ट्रेंथ दिखाई। यहाँ पर आप देखें बैंक nifty ने यहाँ पे पाइवट के पास यहाँ पर एक रेड कैंडल बनाई। This was a trapping candle for sellers. ऐसा दिखाया गया कि प्राइस नीचे की तरफ जाएगा, लेकिन यहाँ पर बहुत ही फास्ट मूवमेंट हुई और जितने लोगों के एसएल्स यहाँ पर लगे थे ये दो कैंडल्स के ऊपर वो हिट हुए, इसीलिए बहुत फास्ट अपसाइड का मूवमेंट देखने को मिला।
तो जैसे ही ये रिवर्स मूवमेंट मिला, हमने यहाँ पर एक लॉन्ग ट्रेड में एंट्री करी। और अगेन ये रीज़न यहाँ पर ये था कि देखिए यहाँ पर भी अगर आप देखें एस एल बहुत ही छोटा था, तो हमने यहाँ पर ये जो कैंडल है इसके नीचे प्रीवियस डे क्लोज जो था फोर्टी फाइव वन नाइन्टी, इसके नीचे एस एल लगाया और यहाँ पर हमने लॉन्ग ट्रेड में एंट्री कर दी। यहाँ पर हमने एंट्री की और प्राइस यहाँ पर देखिए बहुत कंसोलिडेट होने लगा। जब यहाँ पर ये कंसोलिडेट होके ये डोजी बनाया, तब हमने यहाँ पर इस डोजी पे अपने लॉन्ग ट्रेड से एग्जिट कर दिया प्रॉफिट में। इसके बाद प्राइस नीचे की तरफ आया थोड़ा, फिर ऊपर गया, फिर इसने पाइवट पे बहुत अच्छा सपोर्ट लिया। पाइवट पर जब इसने इसी लेवल पे और प्रीवियस डे क्लोज पे ये पैटर्न बनाया, हमने with again with a very small S L. अगर आप यहाँ देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीस पॉइंट का ऑप्शंस में एस एल रहता है, तो यहाँ पर इतना ही एस एल था and it it is worth the risk because यहाँ पर आपको one is to three, one is to four का टारगेट मिल सकता है। तो यहाँ पर हमने वापस लॉन्ग ट्रेड में एंटर किया विद अ स्मॉल एस एल और यहाँ पर अगर आप देखिए प्राइस कंसोलिडेट होता रहा। हम वेट कर रहे थे कि ये डे हाई को टच करेगा, हमारा जो टारगेट था डे हाई, ये बहुत फास्ट कैंडल आई, इसने हमारा टारगेट भी मीट कर दिया। और यहाँ पर जब इसने रिवर्सल पैटर्न बनाने की कोशिश करी, हमने यहाँ पर प्राइस रिट्रेस होने के टाइम पर इस कैंडल में यहाँ पर टॉप पे इसमें से एग्जिट कर दिया अपने लॉन्ग ट्रेड से। इसके बाद यहाँ पर प्राइस इन दोनों रेंज के बीच में ही चलता रहा, कोई भी सेटअप नहीं बना, तो हमने कोई भी ट्रेड पे यहाँ पर एंट्रीज नहीं ली। अगर हम इसी ट्रेड में बने रहते और प्रीवियस डे हाई का टारगेट रख के कंटिन्यू करते तो शायद वो टारगेट भी आज मीट हो जाता, लेकिन हमने यहाँ पर रिवर्सल होने के टाइम यहाँ पे जो थ्रेड बन रहा था हमने इस ट्रेड में से एग्जिट कर दिया था लॉन्ग ट्रेड पे। तो आज के ये तीन ट्रेड्स थे फ्रेंड्स। कल फ्राइडे का सेशन है सेवेंथ ऑफ जुलाई, हमने मार्क किए हैं लेवल्स, आइए उनको रिव्यू करते हैं। कल के लिए जो लेवल्स रहेंगे फ्रेंड्स, उसमें प्रीवियस डे क्लोज का जो काम करेगा लेवल वो है forty five three one five, pivot है forty five two sixty four पे जो एक सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम करेगा। हमारे पास previous day low forty five zero forty one का है और फोर्टी फाइव थाउजेंड पे काफ़ी ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो नीचे की तरफ पहला टारगेट हमारा forty four seven sixty six रहेगा और second target forty four thousand five hundred. Previous day high जो है वो है forty five four one nine पर। इसके ब्रेकआउट पर हमारे पास जो पहला टारगेट निकल के आता है वो है forty five six fifty six. यहाँ पर आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकती है, तो यहाँ पर आपको वॉच आउट करना है कि कोई priceaction सेटअप बनेगा तो हम उसी अकॉर्डिंगली इस अपसाइड या डाउनसाइड का ट्रेड लेंगे। अगर ये लेवल भी ब्रेक होता है तो बैंक nifty में आपको फोर्टी सिक्स थाउजेंड जो कि एक न्यू ऑल टाइम हाई है वो देखने को मिल सकता है। कल इन्हीं लेवल्स पे हम फ्रेंड्स ट्रेड करेंगे। आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching.